तो इस वीडियो को देखके तुम 크it 크it chain और combo सीख चुके हो फिर भी तुम हर सर्वर में जाके अपनी लाल करवा रहे हो या फिर तुम netport में तो जीत जाते हो लेकिन accent shield में हार जाते हो और tank में जीत जाते हो तो crystal में अपनी bump वटवा लेते हो So, इसी के लिए मिले कर आया हूँ How to become a PvP God So, इस वीडियो में मैं तुम्हें हर एक गेम मोड को एक अलग strategy के साथ खेला सिखाऊंगा जिससे कि तुम्हारा एनिमित तुम से कितना भी powerful हो तुम उसे easily हरा पाऊगे So, मैंने डिवाइड किया इस वीडियो को साथ पोइंट में और तुम साथवा पोइंट नहीं देखते हो तो तुम PvP सीख तो जाओगे लेकिन उसे apply नहीं गरबाऊगे So, अब हम बात करेंगे point number 1 याने net pod की So, अब हम mainly focus करेंगे थोड़ा advanced level की PvP पे So, देखो, net pod में अगर तुम 3-4 जोगा ध्यान रख लेते हो तो तुम किसी को भी हरा सकते हो जैसे कि अपनी health, अपने opponent की health, अपने potion और food So, मैंने कई बंदों को देखा है जो fight start होने से पहले ही 4-5-6-7 apple खाते हैं और fight में थोड़ा बहुत भी low हो जाते हैं तो अपने उपर सारे के सारे potion डाल लेते हैं बढ़ तुम्हें इसा नहीं करना है तुम्हें अपने food और potions को बचा के रखना है तुम्हें fight start होने से पहले बस एक या दो apple खाने है और एक apple जब enemy तुम्हारे बिल्कुल pass आ जाए तब खाना है इससे तुम्हें 4-5 second का regeneration मिलेगा या फिर ये समझ लो कि तुम्हारे enemy से एक दो heart extra मिलेगे अब दूसरी strategy जो है वो बहुत कम लोग यूज़ करते हैं या फिर high tier वाले players ही यूज़ करते हैं और वो ये है कि जब तुम्हारे enemy apple खा रहा है तो तुम्हें उसके बाद apple खाना है जिससे तुम्हें अपने enemy से एक heart extra मिलेगा और जब तुम 5 हट या इससे ज़्यादा पे हो तो healing के लिए अपने potions मत बरबाद करो इससे अच्छा तुम एक दो apple खालो और अगर तुम्हारी healing 5 हट से भी कम है तो तुम्हें एक potion डाल के apple खालो और तुम 3 हट या इससे भी कम हो तो तुम 2 potion डाल लो और potion डालने के बाद तुम्हें एक apple तो हमेशा खाना ही है इसके अलावा तुम अपने enemy को P crit मार सकते हो जो कि one of the advance crit है because अगर तुम्हारा enemy बहुत अच्छी crit chain करता है या फिर बार-बार तुम्हें combo मारता है तो तुम उससे बच सकते हो और उसे अच्छा खासा damage दे सकते हो so P crit मारने के लिए तुम्हें wait करना होगा अपने enemy का कि वो तुम्हें मारे बस ये सब कर लिया तो net port में तुम्हें कोई नहीं हरा सकता है so अब हम बात करेंगी point number two यानी accent shield की लेगिन उससे पहले ये देखो यहाँ पर मैं shield up करके खड़ाओं फिर भी मेरे enemy ने मुझे मार दिया वो भी बिना मेरी shield disable किये अब ये इसने केसे किया ये भी मैं आगे बता दूँगा बड़ इससे पहले अगर तुम्हें accent shield खेलते हो तो तुम्हें पता होगा कि इसमें हमें full नहीं मिलता है इसका मतलब है हम हमारी health और saturation को नहीं बढ़ा सकते है सो accent shield में तुम्हें फालतूगी jump और sprint नहीं करना है क्योंकि तुम जम्प करोगे तो तुम्हारा saturation खतम हो जाएगा जिससे तुम्हारे hurt बढ़ना बंद हो जाएगे अगर तुमने पहले एक enemy को जड़ दिया तो 70% chance हो जाते है कि तुम चीज जाओगे इसके लिए तुम shield up रखो और जब तुम्हारा enemy तुम्हारी shield disable करे तुम उसी time पे उसे crit मार दो बढ़ इसके लिए तुम्हें थोड़ी बहुत practice करनी पड़ेगी क्योंकि तुम्हें ये सब करने के लिए बहुत कम time मिलेगा starting में तुम एक जगे खड़े होकर jump करते रहो और जब भी तुम्हारा enemy shield disable करे तब उसे मार दो बढ़ धीरे धीरे तुम्हें improvement करना होगा और यही चीज movement और single jump के साथ करनी पड़ेगी और अगर हम बात करें थोड़ा advance level की तो तुम अपने enemy के पीछे या side में आने की कोशिश करो और फिर उसे मारो इससे तुम्हें उसकी shield disable करने की ज़रुरत नहीं पड़ेगी और तुम एजीली उसे मार सकते हो तो उसकी shield disable करने की कोशिश जान लिवा हो सकती है क्योंकि तुम जैसे ही उसकी shield disable करोगी वो तुम्हें मार देगा तुम sprint करके उसके पास जाओ और jump करके उसके पीछे मार दो वो बस shield disable होने का वेट करता रे जाएगा और मरने के बाद तुम्हें hacker kiddo बोलके खुद को तसली दे लेगा क्योंकि उसे ये सब कुछ ऐसा दिखाई देगा अब हम बात करते हैं point number 3 यानि tank की तो tank में तुम्हें crit को avoid करना चाहिए और जादा से जादा combo मारना चाहिए और combo के 2-3 types मैंने इस वाली वीडियो में बता रखे हैं और X and shield की तरह tank में भी हमारे पास food नहीं होता है तो हमें फालतुगी jump और sprint को avoid करना चाहिए so point number 4 यानि SMP kit so अगर तुम्हें अपनी SMP kit अच्छी करनी है तो जादा से जादा shield का use करना सीखना होगा बस तुम shield up रखो और जब भी तुम्हारा enemy तुम्हारी shield पे मारे तुम्हें उसी time पे उसे hit करना होगा और फिर से अपनी shield up कर लो और बार बार यही करते जाओ और हाँ इसमें X का use tip तुम्हें shield disable करने के लिए करना है उसके बाद तुम sword पे switch कर लो और SMP kit में healing potion नहीं होते है तो तुम्हें अपनी health 58 से कम नहीं होने देनी है और SMP kit में sword में fire expect लगा होता है तो मैंने इस वीडियो में 2 दिन texture pack दे रखे है तुम कोई सा भी लगा लो जिससे तुम्हारा vision block नहीं होगा point number 5 यानी crystal वैसे crystal के बारे में मैंने तुम्हें इस वीडियो में बता रखा है बड़ इसके अलावा भी कुछ tips है जैसे कि तुम अगर ऐसे crystal करते हो तो यह गलत है तुम्हें अपने enemy को पहले combo मारना है जिससे उसे knockback मिलेगा और उसके बाद तुम्हें crystal फोड ना है ताकि उससे जादा से जादा damage पड़ेगा अगर तुम किसी SMP में खेलते हो और तुम्हारा enemy crystal spam करने में माई रहे तो उससे weakness का arrow मार दो जिससे अब वो हाथ से crystal नहीं फोड पाएगा हाथ sword से फोड सकता है बड़ अब उसे sword siege करनी पड़े कि जिसकी वज़े से वो अब ऐसा spam नहीं कर पाएगा पॉइंट नंबर 6 है अपना op duals और build usc तो देखो op duals में वैसे तो तुम्हें combo ही करना चाहिए बड़ अगर तुम्हें मोका मिले तो अपने enemy को एक ex का crit चिपकाना मत बुलना और रही बात build usc के तो ये पूरा ex and shield की तरही होता है बस इसमें तुम resources यूज़ करके अपने enemy को चोक कर सकते हो so point number 7 है practice so practice के लिए मैं तुम्हें ये world दे रहा हूँ जहां तुम create, ex and shield, crystal, build usc सभी की practice कर सकते हो so बस येर गईस आज की वीडियो में इतना ही मिलता हूँ तुमसे next वीडियो में बाई